Hi guys, my name is Arjun और आज मैं आपको Tipu Sultan के समर पैलेस के बारे में बताऊंगा। Tipu Sultan जो कि Tiger of Mysore थे और उनका एक पैलेस है Bangalore में, Tipu Sultan का समर पैलेस। Tipu Sultan जी समर के टाइम पे यहाँ पे रुकने आते थे और ये जो आप इसका गार्डन और लॉन देख रहे हैं, ये कर्नाटका गवर्नमेंट का हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट मेंटेन करता है इसको। और ये पैलेस, ये Tipu Sultan के समर पैलेस का आर्किटेक्चर बहुत ही कमाल का है। जो Mysore के शासक Tipu Sultan जी, उन्होंने इसको 1791 सन में बनाया था, बट इसका आर्किटेक्चर इतना कमाल का है कि आज भी ये सुव्यवस्थित स्थित है और बहुत ही शानदार बना हुआ है। Tipu Sultan जी की डेथ के बाद इसे ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन ने अपने हाथ में ले लिया था और वो ब्रिटिश सेक्रेटरियल ऑफिस उन्होंने यहाँ पे स्टार्ट कर दिया था। और यहाँ पे Tipu Sultan जी जब थे यहाँ पे तो वो अपना दरबार लगाते थे यहाँ पे। ये Tipu Sultan का पैलेस आज एक टूरिस्ट स्पॉट है जो कि ओल्ड Bangalore में कालसीपालियम बस स्टैंड के पास स्थित है और इसे Archaeological सर्वे ऑफ इंडिया इस पैलेस को मेंटेन करता है और इसकी देखभाल करता है। ये Tipu Sultan का जो पैलेस है वैसे तो थोड़ा सा जर्जर हो गया है, बहुत ही पुराना है, 1791 में बना था, बट फिर भी इसको वेल प्रिजर्व्ड रखा गया है Archaeological सर्वे ऑफ इंडिया ने और अभी भी बहुत खूबसूरत है। आइए अब इस पैलेस को अंदर से एक्सप्लोर करते हैं। ये ऊपर चढ़ने का रास्ता है इसका और ये इसका लॉन है, आगे जो दिख रहा है ये पूरा लॉन है। अब ये फर्स्ट फ्लोर आ गया है और इस फर्स्ट फ्लोर में 4 रूम है और यहीं से ही Tipu Sultan जी सबको एड्रेस करते थे। यहाँ दरबार लगता था और नीचे लोग बैठते थे और यहाँ ऊपर से ही बालकनी से उन्हें वो एड्रेस करते थे। वैसे तो ये बहुत ही पुराना है बट अंदर से काफ़ी अच्छा दिखता है। ये वो बालकनी है जहाँ से वो Tipu Sultan जी सबको मिलते थे, सारे दरबारियों से। इसमें बहुत सारे रूम हैं जिसमें एक रूम महिलाओं के लिए भी रखा गया है। और समर के टाइम पे Tipu Sultan जी आते थे और यहीं रुकते थे। My name is Arjun and thank you so much for watching this video.